Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? विंटर्स आ चुके हैं, शादियों का सीज़न आ चुका है और हर रोज़ पार्टी फंक्शन तो लगा ही रहता है। ऐसे में जो सबसे बड़ी दिक्कत है, सबसे बड़ा चैलेंज होता है, वो होता है अफोर्डेबल में हमें ऐसे प्रोडक्ट्स को चूज़ करना जो कि अफोर्डेबल हो और विंटर्स के अकॉर्डिंग सूटेबल हो। क्योंकि विंटर्स में अगर हम बहुत ज़्यादा मैट प्रोडक्ट्स को यूज़ करते हैं तो वो हमारी स्किन पे बहुत ज़्यादा रफ़ हो जाते हैं, हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई दिखती है, हमारा जो मेकअप है वो एकदम अलग ही दिखता है, एकदम वाइटिश सा। क्योंकि मेकअप एक ऐसी चीज़ है जब तक वो ग्लो नहीं करेगा, जब तक ग्लो नहीं दिखाई देगा, तब तक वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिखता है। और हमारे मेकअप का जो सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है वो होता है फाउंडेशन। देखिए, गर्मियों में तो हम मैट फाउंडेशन ही लगाते हैं। मेरी कॉम्बिनेशन स्किन है, मैं भी गर्मियों में मैट फाउंडेशन का ही यूज़ करती हूँ। तो हम कॉम्बिनेशन स्किन वालों के लिए तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि हमें प्रोडक्ट्स चूज़ करने पड़ते हैं सीज़न के अकॉर्डिंग। तो मुझे चाहिए था एक ऐसा फाउंडेशन जो सबसे पहले तो अफोर्डेबल हो एंड सेकेंड थिंग कि वो मेरे चेहरे पे, मेरी स्किन पे एक अच्छी सी Dewy Finish दे, लॉन्ग लास्टिंग रहे एंड ज़्यादा ऑक्सीडाइज ना हो। क्योंकि वन शेड ऑक्सीडाइज तो चल जाता है, लेकिन अगर कोई फाउंडेशन बहुत ज़्यादा ऑक्सीडाइज हो जाता है ना, तो फिर वो तो आपके स्किन टोन में बिल्कुल मैच कर जाता है और तभी आपका जो फेस है ना वो काला दिखने लग जाता है। और जब हम कहते हैं कि अरे हमारा मेकअप काला पड़ गया। आजकल अफोर्डेबल में एक अच्छे और डुई फाउंडेशन की अगर बात की जाती है तो वो है ये MARS का blossom soft matte liquid foundation. यहाँ पे मैट फाउंडेशन ज़रूर लिखा है, बट ये बिल्कुल भी आपकी स्किन को मैट फिनिश नहीं देता है, बहुत अच्छी सी Dewy Finish देता है, बहुत ही आपकी स्किन ग्लोइंग लगती है इसको लगाने के बाद। तो अभी भी मैंने ना यही वाला फाउंडेशन लगा रखा है और बहुत अच्छा फाउंडेशन है, बहुत अच्छी सी आपकी स्किन को मतलब Dewy Finish देता है, आपका चेहरा ग्लोइंग दिखता है। और विंटर्स में हर कोई चाहता है कि उसका चेहरा ग्लोइंग दिखे, आफ्टर मेकअप वो बिल्कुल भी ऐसा फ्लेकी केकी सा ना दिखे। मेकअप जो है ना जब तक फ्लॉलेस नहीं दिखता, ग्लोइंग नहीं दिखता, तो मेकअप अच्छा ही नहीं दिखता है। चलिए फटाफट से इस फाउंडेशन की डिटेलिंग मैं आपके साथ क्लियर करती हूँ और उसके बाद मैं आपको इसको अप्लाई भी करके दिखाती हूँ कि आपको जो भी डाउट्स हो इस फाउंडेशन को लेके ना वो अच्छे से क्लियर हो जाएं। तो चलिए फटाफट से आप इसकी डिटेलिंग देख लीजिए। सो गाइज़, ये है MARS का blossom soft matte foundation, cruelty free है, अल्कोहल फ्री है, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ इसका एम आर पी है। एंड अगर मैं शेड की बात करूँ तो जो शेड मैंने अपने लिए ऑर्डर किया है वो है ज़ीरो फोर प्योर बेज। एंड ये शेड मेरी स्किन टोन के अकॉर्डिंग बहुत अच्छा बैठा है गाइज़, क्योंकि जब हम ऑनलाइन शेड मंगाते हैं ना तो हमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होती है, बट ये शेड मेरे लिए बिल्कुल सेट बैठा है। आपको ये पंप बॉटल में मिलता है एंड आप इसका ये शेड देख सकते हो, ये बहुत ही अच्छा इसका शेड है। टेक्सचर आप देख लीजिए, एकदम परफेक्ट टेक्सचर है इसका। एंड ये ना बहुत ईजिली ब्लेंड हो जाता है एंड ब्लेंड होने के बाद बहुत अच्छी सी डुई सैटिन फिनिश देता है।
अगर आपकी ड्राई स्किन है ना, आप इसे ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगा। विंटर्स के लिए ना बेस्ट वाला फाउंडेशन है, क्योंकि विंटर्स में हमें इसी तरीके का फाउंडेशन पसंद आता है जो कि Dewy Finish दे, सैटिन फिनिश दे। तो चलिए मैं आपको इसको अप्लाई करके दिखाती हूँ। मैंने अपनी स्किन को प्रेप कर लिया है, प्राइमर भी अप्लाई कर लिया है। जब भी आप इस तरीके का लिक्विड फाउंडेशन यूज़ करो ना गाइस, तो पहले अच्छे से बॉटल को शेक कर लिया करो ताकि वो अच्छे से आपस में मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर मैंने ये थोड़ा सा फाउंडेशन लिया है और अब मैं ना फिंगर की हेल्प से पहले अपने पूरे फेस पे इसको लगा लूँगी और उसके बाद इसको फिंगर की हेल्प से स्प्रेड करूँगी। ये जो शेड है ना गाइस, ब्लेंड होने के बाद मेरी स्किन पे बहुत अच्छा गया है। तो अगर आपकी जो स्किन टोन है वो फेयर टू मीडियम में आती है तो आपके लिए भी ये वाला शेड बेस्ट रहेगा, ज़ीरो फोर प्योर बेज, क्योंकि मेरी स्किन टोन जो है बहुत ज़्यादा फेयर नहीं है, फेयर टू मीडियम में आती हूँ मैं, तो मेरी स्किन के लिए ये परफेक्ट है। तो अब मैं ना इसे पहले इस तरह फिंगर की हेल्प से क्या कर रही हूँ, पूरे फेस पे अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। उसके बाद मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको अच्छी तरीके से ब्लेंड करूँगी। इस तरीके से क्या होगा, इसकी जो कवरेज है वो और अच्छी मिलेगी। जब भी इस तरीके से फाउंडेशन अप्लाई करो आप देखना कि कवरेज आपको और अच्छी मिलती है। अभी ये आपको थोड़ा वाइटिश दिख रहा है, बट जब ये ब्लेंड हो जाएगा ना, फिर आप देखिएगा कि ये कितना मतलब अच्छे से सेट हो जाएगा स्किन में। एंड इसकी जो सबसे ख़ास बात ये है, क्योंकि मैं इसका वेयर टेस्ट कर चुकी हूँ, मैंने पूरा दिन के लिए इस फाउंडेशन को अप्लाई किया है और उसके बाद मैंने यही देखा है कि ये ऑक्सीडाइज नहीं होता, मतलब वन शेड लाइटर मैं कहूँगी सिर्फ ये ऑक्सीडाइज होता है, ज़्यादा ऑक्सीडाइज नहीं होता है। बाकी आप इसकी कवरेज देख सकते हो, ये आपको अच्छी खासी कवरेज दे रहा है। ये एक हाइड्रेटिंग फाउंडेशन है, Dewy Foundation है, तो ड्राई स्किन वालों के लिए तो ये हर सीज़न में बेस्ट रहेगा, लेकिन कॉम्बिनेशन स्किन वालों के लिए और नॉर्मल स्किन वालों के लिए तो ये विंटर्स में अच्छा रहेगा, क्योंकि विंटर्स में स्किन हमारी ड्राई हो जाती है। ऑयली स्किन वालों के लिए मे बी ये उतना अच्छा काम ना करे, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हाइड्रेटिंग फाउंडेशन है। तो विंटर्स के लिए जैसे मेरी कॉम्बिनेशन स्किन है, मुझे बहुत पसंद आ रहा है और ये आपको अच्छी कवरेज दे रहा है, एक अच्छी डूई सेटिन फिनिश दे देता है। बस इसे लगाने के बाद आपको इसे पाउडर से ज़रूर सेट कर लेना चाहिए, क्योंकि ये हाइड्रेटिंग फाउंडेशन है ना, तो जब तक आप इसे सेट नहीं करोगे तो मे बी ये उसके बाद थोड़ा पैची हो सकता है। तो आपको क्या करना है, इसे अच्छे से जब आप ब्लेंड कर लो then उसके बाद आपको जो भी पाउडर आप पसंद करते हो, लूज़ पाउडर हो या आपका कॉम्पैक्ट पाउडर हो, उससे आप एक बार इसे सेट कर लीजिएगा। तो अब मैंने फाउंडेशन अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और आप देख सकते हो ब्लेंड होने के बाद ये जो शेड है मेरी स्किन के अकॉर्डिंग कितना अच्छा गया है। एक अच्छी सी डुई सैटिन फिनिश आ रही है, स्किन ग्लो कर रही है। तो इस तरीके के जो फाउंडेशन होते हैं ना, विंटर्स के लिए बेस्ट रहते हैं। अब मैं ना कॉम्पैक्ट पाउडर से इसको सेट कर लूँगी, क्योंकि अगर इसे आप सेट नहीं करोगे तो ये पैची हो सकता है, क्योंकि मैंने इसका वेयर टेस्ट किया था, मैंने पूरे दिन के लिए इसको लगाया है। तो जब आप इसे पाउडर से सेट नहीं करोगे तो ये कुछ देर में थोड़ा थोड़ा पैची दिखता है। पाउडर से सेट करने के बाद ये आपका बिल्कुल सेट हो जाता है। तो अगर आपको विंटर्स के लिए एक अच्छा हाई कवरेज डुई फाउंडेशन चाहिए, आप इसे ट्राई कर सकते हो। इसका लिंक मैं दे दूंगी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। गाइस, जैसा कि आपने देखा कि ये आपको एक अच्छी कवरेज भी दे रहा है, एक अच्छी सी डुई सैटिन फिनिश दे रहा है और विंटर्स के लिए ये बहुत अच्छा वाला फाउंडेशन है, अफोर्डेबल है, आप इसे ट्राई कर सकते हो। मेरी तरफ से मतलब मैं आपको यही कहूँगी, आप प्लीज़ इसे एक बार ट्राई करके देखो, आप इससे सेटिस्फाइड होगे ही होगे, क्योंकि मुझे ये बहुत पसंद आया है। इसका लिंक मैं दे दूंगी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बस आपको अपनी स्किन टोन के अकॉर्डिंग सही शेड को चूज़ करना है, फिर आप देखिएगा कि ये फाउंडेशन आपके फेस पे कितना कमाल का काम करता है। तो बहुत अच्छा फाउंडेशन है, आप इसे एक बार ट्राई करके देखिएगा। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you, thanks for watching.